Hello everyone, welcome to our channel join MNS Academy. आज के वीडियो में हम mock test करने वाले हैं। ये mock test 150 क्वेश्चन वाला है, ठीक है, और इसमें मैंने आंसर्स नहीं लिखे हैं, तो आप मेरे साथ ट्राई करना आंसर्स देने का। तो अगर आपको करना है प्रैक्टिस तो आप पहले से कॉपी और पेन लेके बैठो ताकि जो क्वेश्चन आएगा आप उसका आंसर लिखो, ठीक है। और आप लोग हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे भी आपको mock test मिल जाते हैं क्विज़ के फॉर्म में, और आप लोग हमें Instagram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस हैं, तो 50 क्वेश्चन जीके के होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, the language spoken by the largest number of people in the world. कौन सी लैंग्वेज है जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है लोगों के द्वारा इस पूरे वर्ल्ड में? ऑप्शंस है हिंदी, इंग्लिश, स्पेनिश या मैंडरिन। आपको जो करेक्ट लग रहा है वो लिखो आप, देन मैं आपको इसका आंसर बताती हूँ। तो इसका करेक्ट आंसर है option B, English. Okay, second question is the capital of Congo is. Congo का कैपिटल क्या है इनमें से? ऑप्शन ए है Harare, option B Lusaka, option C Kinshasa या option D none of these. तो आपको इसमें से जो भी करेक्ट लग रहा है वो लिख के रखो। इसका करेक्ट आंसर है option C. Next question number 3, who among the following is a well known as a sports person in shooting? इसमें से कौन सा पर्सन है जो शूटिंग के लिए जाना जाता है? विजय कुमार, अर्जुन मुरलीधरन, शिखा टंडन या रहेना पोंचा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। आपको अगर फास्ट लग रहा है तो आप वीडियो को पॉज करके फिर आप आंसर लिखो, ठीक है, लेकिन आंसर लिखो, ट्राई करो। नेक्स्ट है question 4, which of the following cause AIDS? इसमें से कौन सा वायरस है जो एड्स कॉज करता है? Rubella virus, varicella virus, Corynebacterium diphtheria या एचआईवी। इसका करेक्ट आंसर है option D, HIV. Next question है question number 5, Tehri dam of Uttarakhand has been constructed on which river? Tehri dam है उत्तराखंड में, ये किस रिवर के ऊपर बना है ये पूछा है। तीस्ता, अलकनंदा, भागीरथी या घाघरा। तो आपको इसमें से जो भी करेक्ट लग रहा है वो लिखो। इसका करेक्ट आंसर है option C, Bhagirathi. Okay, next is question number 6, the first European in modern time to enter in India were. कौन थे जो सबसे पहले इंडिया में आए थे? डच, पोर्टुगीज, फ्रेंच या ब्रिटिश?
तो आए थे सबसे पहले पोर्टुगीज, ठीक है। ईयर नहीं आता उतना तो आपको बस ये याद रखना है कि सबसे पहले कौन आया था, उसके बाद कौन आया था, ठीक है। तो सबसे पहले कौन आए थे? पोर्टुगीज। नेक्स्ट है question number 7, the Vedic god Purandara was the same as. कौन से वैदिक गॉड जिनका नाम था पुरानंदार, ये इनमें से कौन से गॉड को माना जाता था? जैसे एक ही भगवान के बहुत सारे नाम होते हैं, ठीक है, ये बहुत सारे रूप होते हैं, तो उसी में से ये क्वेश्चन है। तो वरुणा, इंद्रा, यामा या रुद्रा। इसका करेक्ट आंसर है इंद्रा। नेक्स्ट है question 8, the decision to form I N A was taken at. I N A जो था आज़ाद हिंद फौज, ये किसने लिया था, कहाँ पे लिया गया था, कौन सी कंट्री की बात करिए यहाँ पे, ठीक है। टोक्यो, बैंकॉक, रंगून या कैलकाटा। तो ये हुआ था टोक्यो में, ठीक है। और इसको क्या बोलते थे? आज़ाद हिंद फौज भी बोलते थे I N A को। Who was the first Indian to entered the Indian civil services? पहले इंडियन कौन थे जिन्होंने एंटर किया था इंडियन सिविल सर्विसेज में? सत्येंद्र नाथ टैगोर, सी सी देसाई, एस एन बनर्जी या सुभाष चंद्र बोस। आपको जो करेक्ट लग रहा है वो लिखो। इसका करेक्ट आंसर है option A Satyendra Nath Tagore. Question 10, antacids are found in medicine that cures. Antacid किस चीज़ को क्योर करता है? आईसाइट, स्टमक एक, पिंपल्स या हेडेक। इसका करेक्ट आंसर है स्टमक एक, ठीक है। एंटासिड्स किसको, किसके ऊपर काम करता है? स्टमक एक पर। Question number 11, the Constitution Assembly set up to prepare a draft on the Constitution of Free India was chaired by. जो कॉन्स्टिट्यूशन बना था फ्री इंडिया के लिए बन रहा था, उसको चेयर किसने किया था ये पूछा है, ठीक है। तो ऑप्शंस है doctor Rajendra Prasad, doctor B R Ambedkar, Jawaharlal Nehru या सी राजा गोपालाचार्य। इसका करेक्ट आंसर है, एंड I guess ये सबको पता होना चाहिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। चेयर इन्होंने किया था ये। ये पॉलिटिक्स का सबसे बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। Father of constitution B R Ambedkar और चेयर किया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने।
Question 12, the first to implement the concept of planning economy was. सबसे पहले ये जो कॉन्सेप्ट था कि इकोनॉमी को भी प्लान, जैसे बजट आते हैं तो ये सब क्या उसमें हम प्लानिंग करते हैं ना कि कैसे हम खर्च करेंगे, किस चीज़ पे ज़्यादा ख-, खर्च करेंगे, किस पे कम करेंगे, तो गवर्नमेंट वही बताती है। तो यही होती है इकोनॉमी, ठीक है। तो ये जो सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट किसने लाया था कि इकोनॉमी को भी प्लान करना चाहिए? Jawaharlal Nehru, Joseph Stalin, Marshal Tito या मोए जे डोंग। इसका करेक्ट आंसर है option B Joseph Stanley. Question number 13, which spacecraft first landed on the moon? इनमें से कौन सा स्पेसक्राफ्ट है जो सबसे पहले मून पे लैंड करा था? अपोलो 10, अपोलो 11, स्पुतनिक या अपोलो 13? तो ये हुआ था अपोलो 11, इसने सबसे पहले लैंड किया था। Which is the largest fresh water lake in the world? तो फ्रेश वाटर लेक लार्जेस्ट कौन सा है पूरे वर्ल्ड में? Chilika lake, Caspian lake, Dal lake या लेक सुपीरियर? इसका करेक्ट आंसर है लेक सुपीरियर। लेक सुपीरियर के बारे में यहाँ पे कुछ नोट दिया हुआ है, आप पॉज करके इसको एक बार रीड कर लो। नेक्स्ट है question number 15, which one of the following has most corrosive effect? इनमें से किसका सबसे ज़्यादा कोरोसिव इफेक्ट होता है? एयर, कार्बन डाइऑक्साइड, प्लांट या वाटर? इसका करेक्ट आंसर है option D water. Next question number 16, the founder of Red Cross movement was. Red Cross movement के फाउंडर कौन थे? Baden Powell, J H Dunant, Melvin Jones या फ्लोरेंस नाइटिंगेल? इसका करेक्ट आंसर है Melvin Jones. Question number 17, which of the following is not radioactive? इसमें से कौन सा रेडियो एक्टिव नहीं है? ट्रिटियम, एस्टैटिन, जिरकोनियम या फ्रांसियम? तो इसमें से जो रेडियो एक्टिव नहीं है वो है option C zirconium. Question number 18, at which place on the earth there is always day and night of equal duration? कौन सा प्लेस है अर्थ पे जहाँ पे डे और नाइट का जो ड्यूरेशन होता है वो हमेशा ही इक्वल रहता है? On the Tropic of Cancer, on the pole, on the Tropic of Capricorn या ऑन द इक्वेटर?
इसका करेक्ट आंसर है option D on the equator. Next is question number 19, at the following countries are permanent member of the Security Council except. ये सारे कंट्री जो है उनमें से ये परमानेंट मेंबर है सिक्योरिटी काउंसिल के, कौन किसको छोड़ के एक्सेप्ट पूछा है? China, France, Germany, USA. इसका करेक्ट आंसर है जर्मनी। ठीक है, इसको छोड़ के बाकी सब जो हैं वो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर्स हैं। Question number 20, Haridwar is well known for which of the following industry? Haridwar किस चीज़ के लिए जाना जाता है? ठीक है, किस इंडस्ट्रीज़ के लिए? फर्टिलाइजर, सीमेंट, हैवी इलेक्ट्रिकल्स या सिल्क टेक्सटाइल। तो ये जाना जाता है हैवी इलेक्ट्रिकल्स के लिए। अगला है 21, which art form saw the maximum development during the period of Mughals? तो जब मुगल्स इंडिया में आए थे तो हमने कौन सा आर्ट फॉर्म जो था उसका डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा हुआ था? स्कल्पचर्स, पेंटिंग, डांसिंग या आर्किटेक्ट? ये जो मूर्तियाँ बनाते हैं उसको बोलते हैं। ठीक है, पेंटिंग तो पता होगा, डांसिंग भी पता होगा, आर्किटेक्ट क्या होता है जो बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं। तो सबसे ज़्यादा बिल्डिंग्स का हमने देखा है। अभी भी जो बहुत फेमस फेमस बिल्डिंग्स है वो सब मुगल पीरियड की ही बनी हुई है, जैसे ताजमहल, रेड फोर्ट, ये सब। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है। अगला 22, the biggest dome in the world is at. Biggest dome कहाँ है पूरे वर्ल्ड में? बीजापुर, बिदार, फतेहपुर सिकरी या गोलकोंडा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बीजापुर। यहाँ पे उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी है कि गोल गुम्बज नाम है उसका, जो बीजापुर में लोकेटेड है। ठीक है, ये एक डोम है, सर्कुलर डोम, इसकी डायमीटर इतनी है और ये इतने, इस ईयर में कंप्लीट हुआ था। ये सब इन्फॉर्मेशन दी हुई है, एक बार पॉज करके रीड कर लो। अगला है question 23, who is said to be the father of nuclear research in India? Raja Ramanna, U R Rao, Homi J Bhabha and option D is C V Raman. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी होमी जे भाभा, उनके नाम पे सेंटर भी है एक। अगला 24, name the only Indian prime minister who never face parliament during his tenure. तो ऐसे प्राइम मिनिस्टर जिन्होंने पार्लियामेंट में आए ही नहीं उनके टेन्योर के द्वारा, तो कौन है वो? अटल बिहारी वाजपेयी, चौधरी चरण सिंह, चंद्रशेखर या विश्वनाथ प्रताप सिंह।
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी चौधरी चरण सिंह। अगला question 25, the biggest satellite of the solar system Ganymede is the satellite of which planet? ये किस प्लैनेट का सैटेलाइट है? सैटर्न, जुपिटर, नेपट्यून या मार्स? तो ये है जुपिटर का। Question number 26, which of the following soil is best suited for the production of cotton? इनमें से कौन सा बेस्ट सूटेड है कॉटन की प्रोडक्शन के लिए? Black soil, yellow soil, phosphatic soil या लिटराइट सॉइल? इसका करेक्ट आंसर है option C phosphatic soil. Question number 27, the United Nations University is located which of the following city? कौन से सिटी में लोकेटेड है? This question is not that important, but अब है तो इसको कर लो एक बार। जेनेवा, न्यूयॉर्क, पेरिस या टोक्यो? तो ये है टोक्यो में, ठीक है। अगला है question number 28, the book Big Egos and Small Man has been written by. ये जो बुक है ये किसने लिखी है? राम जेठमलानी, फिरोज वरुण गांधी, सोली सोराबजी या नन ऑफ दीज? तो ये लिखी है राम जेठमलानी ने और ये बुक इम्पॉर्टेंट हो गई, ठीक है। नेक्स्ट है question number 29, who was known as the Iron Man of Germany? Otto von Bismarck, Adolf Hitler, Napoleon II या विलियम टू? इसका करेक्ट आंसर है option A Otto von Bismarck. Next is question 30, who direct the all time famous movie called Mother India? Yash Chopra, Ramesh Sippy, Mehboob Khan या पृथ्वीराज कपूर? इसका करेक्ट आंसर है option C Mehboob Khan. Next question number 31, which country is the largest producer of geothermal energy? Geothermal energy की लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन सी कंट्री है? यूएसए, यूके, चाइना या इटली? इसका करेक्ट आंसर है option A USA. The first fully Indian bank is, इनमें से कौन सा है बैंक है जो पूरा इंडियन है पहला, ठीक है। State Bank of India, Punjab National Bank, Central Bank of India या बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है option B Punjab National Bank. ये सारे इंडिया इंडिया तो लिखे हैं बट इसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स या फॉरेन लोगों का भी कुछ होता है, इसलिए इसको प्रॉपरली फुली इंडियन नहीं बोल सकते।
Thirty three, the first Muslim president of Indian National Congress was. Indian National Congress का फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे? सदीद अहमद खान, अब्दुल खान आज़ाद, बदरुद्दीन तैयबजी या ऑप्शन डी है एम डी अली। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बदरुद्दीन तैयबजी। उनके बारे में यहाँ पे कुछ लिखा भी हुआ है, आप एक बार इसको रीड कर लो पॉज करके। थर्टी फोर है the first national park established in India is. पहला नेशनल पार्क जो इंडिया में बना था वो कौन सा था? Option A Guindy national park, option B Corbett national park, option C Dudhwa national park या option D Nagarjuna national park. तो इसका करेक्ट आंसर है option B Corbett national park, ये सबसे पहले बना था। Question number thirty five, the first telegraph line in India was laid between. जो टेलीग्राफ लाइन थी वो सबसे पहले कहाँ से कहाँ तक बनी थी? कोलकाता से आगरा, कोलकाता से बॉम्बे, कोलकाता से दिल्ली या कोलकाता से मद्रास। इसका करेक्ट आंसर है कोलकाता से आगरा। ठीक है, पहले अभी तो कोलकाता लिखते हैं, पहले कलकत्ता बोलते थे। ठीक है, नेक्स्ट है thirty six, the first newspaper published in English language in India was. पहला न्यूज़पेपर जो इंग्लिश लैंग्वेज में पब्लिश हुआ था इंडिया में वो कौन सा था? The Hindu, the Bengal Gazette, Young India या नेटिव ओपिनियन। इसका करेक्ट आंसर है option B the Bengal Gazette. उसके बारे में यहाँ लिखा हुआ है बंगाल गैजेट के बारे में, और ये आपको हिंदी की बुक में भी पढ़ाया गया होगा ट्वेल्थ क्लास में या इलेवेंथ में। ठीक है, पत्रकारिता से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं तो वहाँ पे आपको ये करवाया होगा। नेक्स्ट है thirty seven, which of the following river makes largest delta of India. इनमें से कौन सा रिवर है जो लार्जेस्ट डेल्टा बनाता है इंडिया में? गंगा, गोदावरी, कावेरी या कृष्णा। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए गंगा। नेक्स्ट है question thirty eight, which of the following is longest bridge in India. इसमें से कौन सा ब्रिज है जो लॉन्गेस्ट है इंडिया में? महात्मा गांधी सेतु, राजीव गांधी सेतु, रविंद्र सेतु या ढोला सा-, सदिया ब्रिज। इसका करेक्ट आंसर है option A Mahatma Gandhi Setu. But अगर हम लॉन्गेस्ट देखें ऑप्शन के हिसाब से ये करेक्ट है, ठीक है, लेकिन सबसे लॉन्गेस्ट जो ब्रिज है इंडिया में वो है भूपेन हजारिका सेतु। ठीक है, लोहित रिवर पे बना है वो, लोहित रिवर।
तो आपको ये याद रखना है, अगर ऑप्शन में इसमें से नहीं आया तो वही होगा, ठीक है, भूपेन हजारिका सेतु। अभी यहाँ पे ऑप्शन में वो नहीं दिया, तो उसके बाद से अगर देखा जाए सेकेंड लॉन्गेस्ट या ऑप्शन के हिसाब से तो वो है महात्मा गांधी सेतु। यहाँ पे लिखा भी हुआ है, देखो। नेक्स्ट है question number 39, India's largest solar power plant has been launched in which of the following state. इसमें से किस स्टेट में इंडिया का सबसे बड़ा largest solar plant power launch हुआ है? तमिलनाडु, गुजरात, राजस्थान या मध्य प्रदेश? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है question 40, who was the first Indian women president of the Indian National Congress? Indian National Congress की फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन थी? सरोजिनी नायडू, सुचित्रा कृपलानी, एनी बेसेंट या इंदिरा गांधी? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, Annie Besant. I hope आप लोग अपने मार्क्स नोट कर रहे होगे, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके भी बताना, ठीक है? कमेंट करके अपने मार्क्स मुझे ज़रूर बताना कितने आ रहे हैं। नेक्स्ट है question number 41, International Court of Justice is situated at. International Court of Justice कहाँ है इसमें से? द हेग, न्यूयॉर्क, जिनेवा या लंदन? तो ये है द हेग में। उसके बारे में यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि वो कब एस्टैब्लिश्ड हुआ था और कहाँ पे है, वो सब रीड कर लो एक बार इसको। 42, who among the following women was the first to be featured on an Indian stamp? कौन सी वुमेन है जो पहली फर्स्ट है जो फीचर्ड हुई है इंडियन स्टैम्प पे? रानी लक्ष्मीबाई, मीराबाई, इंदिरा गांधी या रजिया सुल्तान? इसका करेक्ट आंसर है option B, Mirabai. 43, the date on which day and night are equal. कौन से डेट्स हैं जिस पे डे और नाइट इक्वल होती हैं? 21st March and 24th December, 14 January and 23rd September, 21st March and 23 September या 14 जनवरी एंड 22 जुलाई। इसका करेक्ट आंसर है option C, 21st March and 23 September. इस दिन दिन और रात इक्वल होते हैं। 44, which of the following pair is correct? इनमें से कौन सा पेयर करेक्ट है? ये क्या दिया हुआ है? डांस फॉर्म्स दिए हुए हैं और स्टेट के नाम दिए हुए हैं, तो कौन से स्टेट में कौन सा डांस होता है आपको पता होना चाहिए, तभी ये ऐसे क्वेश्चंस कर पाओगे।
कथक कर्नाटका, कुचिपुड़ी तमिलनाडु, उड़ीसी आंध्र प्रदेश या कथकली केरला। तो जो करेक्ट है वो है option D Kathakali Kerala. Question 45, Vande Mataram song is taken from which of the following book? जो वंदे मातरम सॉन्ग है हमारा वो कौन सी बुक से लिया गया है पूछा है। कर्मभूमि, गीतांजलि, आनंद मठ या भारत भारती। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी आनंद मठ। अगला question number 46, the sports with which Viswanathan Anand is associated. कौन से स्पोर्ट्स के साथ इनमें से जो विश्वनाथन आनंद है वो एसोसिएटेड है? ये बहुत ही फेमस है तो आपको पता होना चाहिए। बिलियर्ड्स, चेस, टेबल टेनिस या बैडमिंटन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी चेस। चेस के बहुत ही बड़े प्लेयर हैं ये, काफ़ी फेमस भी हैं, ठीक है। Next question number 47, identify the wrong pair. Wrong कौन सा है इनमें से, ठीक है। Michael Faraday, dynamo, Galileo, microscope, Graham Bell, telephone या टुरीकुल्की बैरोमीटर। इसमें से रॉन्ग जो है वो है गैलीलियो माइक्रोस्कोप, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है वो रॉन्ग है। वैसे इस टाइप की मैचिंग वाले क्वेश्चंस का, काफ़ी कम आते हैं, बट आपको ये पता होना चाहिए किसने क्या डिस्कवर किया है। Question number 48, election are held for section of 1/3 members of Rajya Sabha after every. तो कितने सालों बाद इलेक्शन होते हैं for 1/3 member of Rajya Sabha? 2 year, 3 year, 4 year या 6 ईयर। तो ये होता है after every 2 years. Next question number 49, when is the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking observed? International Day मनाया जाता है against drug abuse and illicit traffic. ये कब होता है? जून 27, जून 26, जून 25 या जून 24? तो ये होता है जून 26 को। And the last question is, who has launched a behavior change campaign named Navigating the New Normal? ये नाम है उस कैंपेन का, किसने लॉन्च किया है ये? नीति आयोग, आईसीएमआर, हेल्थ मिनिस्टर या होम मिनिस्टर?
इसका करेक्ट आंसर है नीति आयोग। तो ये थे जीके के 50 क्वेश्चंस। नेक्स्ट पार्ट में हम इसका सेट टू करेंगे। मैं 50 50 करके 150 आपको पूरा अपलोड कर दूंगी, ठीक है। तो वो भी देख लेना कि आपकी पूरी प्रैक्टिस हो जाएगी एक mock test जैसे। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर देना और नेक्स्ट पार्ट में जल्दी अपलोड करूँगी, उसको भी देख लेना।